तो विभिन्न दृढ़ पिंडों के द्रव्यमान केंद्र की स्थिति जानने के बाद हम ये निष्कर्ष निकालते हैं कि जरूरी नहीं कि द्रव्यमान केंद्र पिंड के अंदर ही हो या जहां पर द्रव्यमान हो वहीं पर द्रव्यमान केंद्र हो। ये द्रव्यमान केंद्र एक ऐसी स्थिति पर भी हो सकता है जहां पर वस्तु का द्रव्यमान मौजूद ही ना हो, जैसा कि हमने रिंग वाली स्थिति में देखा था। द्रव्यमान तो इस रिंग की परिधि में था, लेकिन उसका द्रव्यमान केंद्र उस रिंग के सेंटर पर। अब मान लीजिए हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं। ये वस्तु कई कणों से मिलकर बनी है, कई कणों का निकाय है और बल लगाने पर इसमें विस्थापन हो रहा है। विस्थापन भी कुछ ऐसा हो रहा है कि प्रत्येक कण का विस्थापन समान है और जब ये वस्तु दूसरी जगह विस्थापित हुई तो प्रत्येक कण का वेग भी एक जैसा था। प्रत्येक कण का जो विस्थापन है वो एक दूसरे के समांतर भी था, यानी कि ये वस्तु एक जगह से दूसरे जगह पर सीधे चली गई और इस प्रकार की गति को हम कहते हैं स्थानांतरी गति या फिर ट्रांसलेटरी मोशन। जब कोई वस्तु ट्रांसलेटरी मोशन करती है, स्थानांतरी गति करती है, तो उसके प्रत्येक कण सरल रेखा में गति करते हैं या एक वक्र के रूप में करते हैं और सारे कणों की जो रेखा होगी वो एक दूसरे के समांतर होगी। चाहे वक्र में भी होंगे तो ये वक्र एक दूसरे के समांतर होंगे। लेकिन यदि कोई वस्तु इस प्रकार गति कर रही है कि वो वस्तु तो घूर्णी गति कर रही है, मतलब किसी अक्ष के सापेक्ष वो घूम रही है, लेकिन उसके अंदर मौजूद प्रत्येक कण उस अक्ष के सापेक्ष वृत्तीय गति कर रहे हो, तो उस गति को हम कहते हैं घूर्णी गति। और यदि कोई वस्तु ये दोनों ही गति एक साथ कर रही हो तो उसे हम कहते हैं सामान्य गति। अब मुझे कुछ ऐसे उदाहरण बताइए आप जिसमें वस्तु सामान्य गति कर रही हो। बॉल का लुढ़कना ये सामान्य गति में आता है। जब बॉल लुढ़कती है तो ये घूमती भी है और घूमते घूमते आगे की ओर भी बढ़ जाती है, तो बॉल का लुढ़कते हुए आगे बढ़ना वो सामान्य गति में आता है। किसी भी गाड़ी के चक्के का आगे बढ़ना वो भी सामान्य गति में आता है, क्योंकि चक्का घूर्णी गति तो कर रहा है और साथ-साथ आगे भी बढ़ रहा है। तो इसमें ट्रांसलेटरी प्लस रोटेटरी दोनों मोशन एक साथ हो रहे हैं, तो इसे हम कहते हैं जनरल मोशन यानी कि सामान्य गति। तो बच्चों, किसी भी वस्तु को गति देने के लिए उसमें बल लगाना आवश्यक होता है। बल उस वस्तु की अवस्था में परिवर्तन कर देता है। लेकिन किसी वस्तु को अपने अक्ष के परितः घुमाना हो तो हम बल आघूर्ण लगाते हैं।
जो महत्व बल का ट्रांसलेटरी मोशन में है, स्थानांतरी गति में है, वही महत्व बल आघूर्ण का घूर्णी गति में है। बल आघूर्ण किसी भी वस्तु में घूर्णन उत्पन्न करता है, उसको किसी एक बिंदु के या किसी एक अक्ष के परितः घुमा देता है। बल आघूर्ण को हम दर्शाते हैं टाउ से, क्योंकि इंग्लिश में बल आघूर्ण को हम टॉर्क कहते हैं। एक्चुअली ये बल आघूर्ण निर्भर करता है कि आपने कितना बल लगाया है और साथ-साथ ये डिपेंड करता है कि घूर्णन अक्ष से इस बल की क्रिया रेखा की लंबवत दूरी कितनी है। तो इस प्रकार हम टाउ का फॉर्मूला लिखते हैं, बल का परिमाण इनटू घूर्णन अक्ष से बल की क्रिया रेखा की लंबवत दूरी, यानी टाउ बराबर होता है एफ इंटू डी। और इसका मात्रक देखें, बल का मात्रक है न्यूटन और दूरी का मात्रक होता है मीटर, यानी कि न्यूटन मीटर मात्रक है बल आघूर्ण का। और इसका विमीय सूत्र देखें तो, अ, बल का विमीय सूत्र होता है M L T minus two और दूरी का एल, यानी कि M L square T minus two. यदि हम बल आघूर्ण का विमीय सूत्र देखें तो ये कार्य के विमीय सूत्र के बराबर होता है, पर हम कार्य को जूल में एक्सप्रेस करते हैं जबकि बल आघूर्ण को न्यूटन मीटर में। हम बल आघूर्ण को जूल में क्यों नहीं एक्सप्रेस करते? क्योंकि कार्य और बल आघूर्ण में डिफरेंस है। कार्य अदिश राशि है जबकि बल आघूर्ण सदिश राशि है। एक्चुअली ये बल आघूर्ण किसी वस्तु में कोणीय त्वरण उत्पन्न करता है और इसी कारण वस्तु अक्ष के परितः घूर्णी गति करने लगता है। बल आघूर्ण लगाने पर वस्तु दो तरीके से घूर्णी गति कर सकता है, घड़ी की सुई की दिशा में यानी कि क्लॉकवाइज और घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में यानी कि एंटी क्लॉकवाइज। जब वस्तु घड़ी की सुई की दिशा में गति करते हैं तो उस समय बल आघूर्ण ऋणात्मक कहलाता है और जब वस्तु घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में गति करते हैं तो उस समय बल आघूर्ण धनात्मक कहलाता है। एक्चुअली ये बल आघूर्ण सदिश राशि है, यानी कि इसमें दिशा का महत्व है। तो जब हम, अ, इसमें दिशा की बात करते हैं तो किस दिशा में बल आघूर्ण लग रहा है इसको जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम बल आघूर्ण का सदिश रूप देखते हैं कि इसको सूत्र में सदिश रूप में किस प्रकार लिखा जा सकता है। इसके लिए हम एक वस्तु ले रहे हैं और मान लीजिए इस वस्तु के अंदर एक बिंदु है O।
और इसी बिंदु से एक अक्ष लंबवत इस वस्तु से गुजर रही है जिसको मैंने वाई वाई डैश नाम दिया है, और ये वस्तु इसी अक्ष के परितः घूर्णी गति करने वाली है। यदि इस पर मैं F बल लगा रही हूँ, ये F बल मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है और F बल लगाने से ये वस्तु इस अक्ष के परितः घूर्णी गति करेगी। मान लीजिए इस F बल की इस अक्ष से दूरी R है, या यूं कहो कि O बिंदु से इसका स्थिति सदिश R से दिया जा रहा है। अब टॉर्क यानी कि बल आघूर्ण का फॉर्मूला होता है बल का परिमाण बल की क्रिया रेखा का अक्ष से लंबवत दूरी के साथ गुणनफल। तो यहाँ पर हम इस बल की क्रिया रेखा निकालने के लिए इस बल को आगे की ओर लेते हैं और ये जो लकीर हम ड्रॉ करेंगे O से N, ये इस अक्ष और इस बल की क्रिया रेखा के बीच में लंबवत दूरी बताता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ON। तो टाउ बराबर हो जाएगा F into O N. अब यहाँ पर हम देखें इस चित्र अनुसार जो स्थिति सदिश है इस बिंदु P का इस बिंदु O से, उसको हमने R से दर्शाया है और इस बल की क्रिया रेखा या यूं कहे बल के बीच की जो कोण है वो फाई है, यानी कि ये कोण जो बन रहा है ओ पी एन बराबर फाई है। तो इस त्रिभुज में हम देखें ओ एन पी जो कि एक समकोण त्रिभुज है, इस समकोण त्रिभुज में साइन फाई बराबर होगा लंब बटे कर्ण। लंब है ओ एन और कर्ण है ओ पी, तो हम लिखेंगे साइन फाई बराबर ओ एन अपॉन are और यहाँ से ओ एन बराबर होगा are into sine phi. इसलिए टॉर्क का जो सूत्र है, बल आघूर्ण का सूत्र है टाउ बराबर एफ ओ एन, उसमें हम लिख सकते हैं tau equal to F into R sine phi. यहाँ पे आर एक सदिश राशि है, यानी कि स्थिति सदिश था इस बिंदु P का बिंदु O से, F सदिश राशि है और यहाँ पर हमने साइन फाई लिया है जहां फाई आर और F के बीच का कोण था। तो जब इसको हम सदिश रूप में लिखें तो ये दो सदिश आर और F के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट आएगा, यानी कि सदिश गुणन। तो हम लिखेंगे सदिश टाउ बराबर सदिश आर क्रॉस सदिश F, और यही बल आघूर्ण का सदिश रूप है। अब बल आघूर्ण एक सदिश राशि है और ये किस किस का प्रोडक्ट है, क्रॉस प्रोडक्ट आर और एफ के बीच का। तो जो टाउ की दिशा होगी वो आर और एफ के तल के लंबवत होगी, मतलब जिस तल में सदिश आर होगा और सदिश एफ होगा उस तल के लंबवत इस बल आघूर्ण की दिशा होगी। और इस बल आघूर्ण की दिशा बताने के लिए हम अपने राइट हैंड के नियम का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर आर क्रॉस एफ लिखा है, यानी कि ये दो सदिश है, इनका सदिश गुणनफल हमको ज्ञात करना है। तो हम अपने राइट हैंड की उंगलियों को वेक्टर आर से वेक्टर एफ की तरफ मोड़ेंगे, वेक्टर आर से वेक्टर एफ की तरफ, और अंगूठे की जो दिशा होगी वो बल आघूर्ण की दिशा बताएगी।
तो इस प्रकार हम बल आघूर्ण की दिशा अपने राइट हैंड के नियम के अनुसार ज्ञात कर सकते हैं। मान लीजिए आर इस दिशा में है, एफ इस दिशा में है, इस चित्र अनुसार तो हम देखें कि हम अपनी उंगलियों को आर से लेकर, ये आर है, आर से लेकर अगर एफ की ओर मोड़ते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, ये अंगूठा अंदर की तरफ जा रहा है। आपकी कॉपी के तल में मान लीजिए ये वस्तु का, अ, एफ और आर आपकी कॉपी के तल में है, तो आप अपनी कॉपी के तल में यदि अपनी उंगलियों को आर से एफ की ओर मोड़ेंगे तो बल आघूर्ण की दिशा नीचे की ओर होगी, यानी कि आपके कॉपी के तल में लंबवत नीचे की ओर जाएगी। यहाँ पर दिशा को ज्ञात करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि वस्तु का जो बल आघूर्ण है किस दिशा में लग रहा है उसके अनुसार ही वस्तु घूर्णी गति करता है। तो सिर्फ यहाँ पर हम फॉर्मूला लिख देते हैं टाउ बराबर आर क्रॉस एफ, तो वो काफी नहीं है, उससे हमको उसकी दिशा ज्ञात करनी होती है, तभी हम घूर्णी गति को आसानी से समझ सकेंगे। यहाँ पर यदि हम इस टाउ के, आ, सारे घटक देखें, उसके एक्स वाई जेड घटक देखें, तो उसके लिए हमको आर और एफ के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट ज्ञात करना पड़ेगा। मान लीजिए सदिश आर के एक्स वाई जेड तीन घटकों इस प्रकार लिखा जा सकता है, आर वेक्टर बराबर X I plus Y J plus Z K, जहां पे आई जे के एक्स वाई और जेड की दिशा में इकाई सदिश होते हैं। वैसे ही वेक्टर एफ को हम लिख सकते हैं F X I plus F Y J plus F Z K, जहां एफ एक्स, एफ वाई और एफ जेड इसके एक्स, वाई और जेड दिशा के घटक हैं और आई जे के तो इकाई सदिश हैं। मान लीजिए जो आपने बल आघूर्ण टाउ लिया है, इनके तीनों अक्ष के घटक टाउ एक्स, टाउ वाई और टाउ जेड है। तो टाउ को हम किस प्रकार लिखेंगे, tau X I plus tau Y J plus tau Z K. अब हमको आर और एफ के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट ज्ञात करना है। क्रॉस प्रोडक्ट निकालने का क्या तरीका है, हम सबसे पहले ये दो लकीर खींचते हैं, यानी कि एक मैट्रिक्स बनाते हैं, और सबसे पहले ऊपर में आई, जे और के, यानी कि उसके एक्स, वाई और जेड घटकों को हम लिखते हैं। अब पहले कौन सा वेक्टर हमने लिया है, आर, तो सबसे पहले आर के तीनों घटक लिखे जाएंगे। उसके बाद हमने लिया है एफ, तो एफ के तीनों घटक लिखे जाएंगे। आर के तीन घटक है एक्स, वाई और जेड, तो हमने आई के नीचे एक्स लिखा, वाई के, जे के नीचे वाई लिखा और के के नीचे जेड लिखा। वैसे ही एफ के तीन घटक हैं, एफ एक्स, एफ वाई और एफ जेड। ये हमने इस दोनों लकीरों के बीच में लिख दिया।
अब हमको इसको सॉल्व करना है, क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है और उसके अनुसार हमको x, y और z घटक का मान निकालना है यहाँ पर। तो हम सबसे पहले मतलब ये क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, यहाँ पर जो दो सदिशों के बीच में सदिश गुणन है वो किस प्रकार किया जाता है, इसका एक नियम है। इस विशेष नियम की सहायता से ही हम यहाँ पे क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे। तो सबसे पहले आई घटक निकालेंगे, हम आई लिखेंगे ब्रैकेट के अंदर। बच्चों यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करने का नियम है, आप सबसे पहले अपने राइट हैंड से क्रॉस मल्टीप्लाई करते हुए लेफ्ट हैंड की ओर आओगे, फिर लेफ्ट हैंड से राइट हैंड की ओर। इस प्रकार हम त्रियक गुणन करते हैं और ये आपको याद रखना है। तो हम अगर आई घटक निकाल रहे हैं तो आई के नीचे जितने भी कंपोनेंट है सबसे पहले इसको हम छुपा देते हैं। छुपाने इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अगर सारे घटक आपको दिखते रहेंगे तो शायद आप कंफ्यूज हो जाएं और गुणा करते समय आप गलत गुणन कर ले। इसलिए अब बेटर है कि अगर आप आई निकाल रहे हो तो आई के नीचे यानी उसके वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जो भी चीज़ है उसको छुपा दे पहले। अब देखिए आपके पास क्या बच रहा है, आपके पास ये सिर्फ चार चीज़ें दिखाई दे रही हैं। अब इन्हीं का ही गुणन करना है। तो सबसे पहले मैंने क्या बोला, राइट हैंड से लेफ्ट हैंड की ओर आना है। तो यहाँ देखेंगे आप एफ जेड को गुणा करेंगे वाई से, फिर माइनस का चिन्ह लगाएंगे और लिखेंगे, अब इधर गुणन करेंगे, इसको लेफ्ट से राइट की ओर गुणा करेंगे तो आप लिखेंगे z into F Y और इन दोनों के बीच में माइनस का साइन रहेगा। तो इस प्रकार हम आई के कोफिशिएंट ज्ञात कर लेंगे। अब जे का कोफिशिएंट ज्ञात करना है तो जे के लिए मतलब जो मिडिल में है उसका कोफिशिएंट ज्ञात करने के लिए हम गुणन की प्रक्रिया को रिवर्स कर देते हैं। पहले हमने क्या किया था, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड की ओर गुणा किया था और लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड की ओर गुणा किया था। अब हम उल्टा करेंगे, यहाँ पर हम लोग ये त्रियक गुणन को उल्टा करते हैं। और किसी में अगर त्रियक गुणन को उल्टा नहीं किया गया है, वैसे ही गुणा किया है जैसे कि आई के कोफिशिएंट निकालने में किया गया था, तो उस समय आप ध्यान दीजिएगा बच्चों कि जे के सामने माइनस का चिन्ह रहता है, मतलब पहले से हम साइन को रिवर्स कर देते हैं, या तो गुणा की प्रक्रिया को रिवर्स करें या तो साइन धन के जगह ऋण लगा दें, दोनों में से कोई एक काम करना है, दोनों नहीं करना है। तो यहाँ पर मैं प्लस ही लिखी हूँ, यानी कि प्लस जे लिखी हूँ, यहाँ पर मैं गुणा की प्रक्रिया को रिवर्स कर रही हूँ। तो अब यहाँ पर गुणा कैसे होगा, जे का कोफिशिएंट निकालने के लिए हम जे के नीचे जितने वर्टिकल कंपोनेंट उसको छुपा देते हैं और जे के हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट उसके साथ जो लिखे हैं उसको छुपा देते हैं। अब फिर हमारे पास ये चार कंपोनेंट मिल रहे हैं, तो अब गुणा करूंगी तो ये हो जाएगा z F x minus x F Z. इस प्रकार ये जे का कंपोनेंट मिल जाएगा हमको।
यहाँ हमने गुणन की प्रक्रिया को रिवर्स किया। हम यहाँ पहले लेफ्ट से राइट की ओर गुणा कर रहे हैं। नीचे का कंपोनेंट लेफ्ट है और ऊपर का वाला राइट कंपोनेंट है, और उसके बाद माइनस करके हम राइट वाले से लेफ्ट वाले कंपोनेंट को गुणा कर रहे हैं। अब नेक्स्ट है के, तो हम लिखेंगे प्लस के। अब के के नीचे के जितने भी कोफिशिएंट उसको छुपा देते हैं और उसके सामने जितना उसको छुपा देते हैं। फिर हमारे पास चार कंपोनेंट बचेंगे। अब वापस हम वैसे ही गुणा करेंगे कि जैसे हमने आई के लिए किया था, तो हमें मिलेगा X F Y minus Y F X. तो इस प्रकार आई, जे और के के कोफिशिएंट हमको प्राप्त हो जाएंगे। और यहाँ से हम कंपेयर करें लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से, तो टाउ एक्स बराबर होगा Y F Z minus Z F Y, tau Y बराबर होगा Z F X minus X F Z और टाउ जेड बराबर होगा X F Y minus Y F X. और बच्चों ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता है शुरू में, लेकिन जब आप इसको प्रैक्टिस करते जाएंगे तो फिर आपको ये इजी लगेगा। हम इस पर एक न्यूमेरिकल भी बनाएंगे ताकि आपको ये इजी लगे और ये आपकी प्रैक्टिस में आ जाए। इसको याद करने का एक और आसान तरीका है कि एक्स, वाई और जेड एक साइक्लिक रूप में चलते हैं। एक्स के बाद वाई आएगा, वाई के बाद जेड आएगा और जेड के बाद एक्स आएगा। इस तरीके से भी आप इसको याद करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हमने टाउ एक्स लिया था, मतलब टाउ का एक्स घटक लिया। अब इस साइकिल के हिसाब से आप देखेंगे तो पहले क्या आएगा, वाई आएगा। मतलब अब हम लोग जो दूसरा सदिश लिए हैं, मतलब टाउ के बाद कौन सा सदिश था, राइट हैंड साइड में आर और उसके बाद एफ। तो पहले हम आर के घटक लिखेंगे फिर एफ के घटक लिखेंगे। तो टाउ का एक्स घटक निकालने के लिए अब आर का हम लोग वाई घटक लेंगे। देखो एक्स एक घटक है टाउ का। अब ये जब इतना तो क्लियर है, जो टाउ है वो आर और एफ के लंबवत है, तो इसके जो घटक भी होंगे वो आर और एफ के घटकों के लंबवत ही होंगे। तो जब एक्स, वाई और जेड की बात करें तो ये तीनों ही अक्ष एक दूसरे पर परस्पर लंबवत होते हैं। तो जब हम एक्स की बात करेंगे तो बाकी दो लंबवत घटक कौन-कौन से बच गए, वाई और जेड। जब वाई की बात करते हैं तो जेड और एक्स, और जब जेड की बात करते हैं तो एक्स और वाई। तो इस तरीके से एक सिंपल मेथड हम याद करने का निकाल लेते हैं। तो देखिए टाउ एक्स यानी कि अब टाउ का हमको एक्स घटक लेना है, तो सबसे पहले आर का हम वाई घटक लेंगे। आर का वाई घटक है वाई, उसको गुणा करेंगे हम F के Z घटक के साथ, तो एफ जेड हो जाएगा। फिर माइनस साइन करेंगे और उल्टा लिख देंगे। अब हम F का Z घटक लिखेंगे और R का Y घटक, क्योंकि टाउ X घटक में तो R और F के Y और Z घटक ही होंगे। तो शुरुआत किस प्रकार की है ये हम लोग समझ गए। अब Y घटक निकाल के देखते हैं। ये टाउ का Y घटक है, तो R और F के कौन-कौन से घटक लिए जाएंगे यहाँ पर, X और Z। तो यहाँ पर Y के बाद साइक्लिक रूप से हम देखें तो क्या आता है, Z। तो अब टाउ के इधर हम देखें तो सबसे पहले हमको R का कौन सा घटक लेना है, Z। तो हम लिखेंगे Z इंटू अब F का X घटक लेंगे तो ये हो जाएगा fx। उसके बाद इसको रिवर्स करके लिख दीजिए माइनस एक्स एफ जेड, मतलब अब R का हम X घटक लिए और F का हम Z घटक लिए। इसी प्रकार हम टाउ Z निकालेंगे तो टाउ का Z घटक ले रहे हैं, तो R और F के कौन-कौन से घटक होंगे, X और Y घटक। अब यहाँ साइकिल के रूप में देखें तो Z के बाद आता है X, और हमको टाउ बराबर R क्रॉस F में सबसे पहले R का घटक लेना है, तो R का हम X घटक लेंगे और F का Y घटक लेंगे, तो X F Y होगा माइनस, अब इसी को रिवर्स करके लिखिए, अब हम R का Y घटक लेंगे इंटू F का X घटक। तो इस प्रकार हम कंफ्यूज कभी नहीं होंगे। एक साइकिल के रूप में याद करने की कोशिश करें तो ये फॉर्मूला हमें आसानी से याद हो जाएगा। चलो इस पर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाकर देखते हैं ताकि इस फॉर्मूले की प्रैक्टिस हो जाए। मान लीजिए एक कण है जिसका स्थिति सदिश r equal to I cap minus j cap plus k है और इस पर बल लगाया गया है F equal to five I plus three j minus five k और घूर्णन अक्ष के परितः बल आघूर्ण की गणना करनी है, बल आघूर्ण ज्ञात करना है। तो बल आघूर्ण का सूत्र होता है टाउ बराबर आर क्रॉस एफ। तो पहले तो हम लिख देंगे टाउ बराबर आर क्रॉस एफ। अब आर की वैल्यू हम रख देते हैं I cap minus j plus k cap, cross product करना है यहाँ पर, तो बल एफ का भी हम यहाँ पर पूरा मान रख देते हैं, ये होगा five I plus three j minus five k. अब क्रॉस प्रोडक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, दो लकीर खींचते हैं समांतर एक दूसरे की, मतलब एक मैट्रिक्स बनाते हैं और आई जे और के कंपोनेंट लिखते जाएंगे। तो सबसे पहले हमने आई जे और के लिखा, सदिश आर पहले है, आर क्रॉस एफ लिया है, तो पहले हम सदिश आर के सारे कोफिशिएंट लिखते जाएंगे। आई का कोफिशिएंट है वन और यहाँ जे का कोफिशिएंट क्या होगा, माइनस वन और के का प्लस वन, तो one minus one plus one हमने लिख दिया। अब एफ के कंपोनेंट देखते हैं, आई का कोफिशिएंट है एफ में फाइव, जे का कोफिशिएंट है थ्री और के का कोफिशिएंट है माइनस फाइव। अब क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है तो आई, जे और के के कोफिशिएंट निकालेंगे। वैसे ही त्रियक गुणन करके, यहाँ पर मैंने बताया था त्रियक गुणन करने का तरीका। तो सबसे पहले आई लिखेंगे। आई के नीचे जो भी आपको दिख रहा है, जो भी उसके सामने दिख रहा है, इसको हम छुपा देते हैं। बचे वो चार कंपोनेंट, इन्हीं के साथ ही हमको गुणा करना है। तो यहाँ पर ये प्रोसीजर आसान हो जाता है यदि हम छुपा देते हैं तो। अब यहाँ पर पहले राइट से लेफ्ट की ओर गुणा करना है, त्रियक गुणन में मैंने आपको बताया, ठीक है। तो अब ये माइनस फाइव गुणा होगा माइनस वन से, उसके बाद माइनस का चिन्ह आता है और ये तीन गुणा होगा एक से। ये है आई के कोफिशिएंट। फिर लिखेंगे प्लस जे। हम यहाँ पर आगे जो गुणन वाली प्रक्रिया है उसके गुणन के तरीके में अब चेंज करेंगे। जिस तरीके से पहले चेंज किया था उसका रिवर्स करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैंने प्लस जे लिखा है और बताया था अगर आप गुणन के तरीके को चेंज नहीं करते हैं तो माइनस आएगा और यदि गुणन के तरीके को चेंज करते हैं तो प्लस ही लिखेंगे। तो यहाँ मैं गुणन के तरीके को चेंज कर रही हूँ। अब मैं उल्टे डायरेक्शन में गुणा पहले करूँगी। अब ये हो जाएगा फाइव इंटू वन, फिर माइनस का चिन्ह लगता है, माइनस फाइव इंटू वन। अब के का कंपोनेंट निकालेंगे तो प्लस के लिखें। अब के के नीचे वाली चीज़ों को छुपा देते हैं, उसके सामने जो लिखा वो भी छुपाते हैं। हमारे पास सिर्फ चार ही चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। इन चार अंकों में ही अब हमको गुणा करना है। फिर वैसे ही पुराने प्रोसेस से करते हैं जैसे हमने आई में किया था। थ्री को गुणा करेंगे एक से, माइनस का चिन्ह, माइनस वन इंटू फाइव। अब यहाँ पर गणित लगा देते हैं, पूरा मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो आई का कोफिशिएंट हो जाएगा five minus three plus J, ये अंदर इसका कोफिशिएंट देखिए तो फाइव प्लस फाइव होगा, प्लस के ये हो जाएगा three plus five, minus into minus मिलके प्लस हो जाएगा। और इस प्रकार इसको सॉल्व करेंगे तो बल आघूर्ण का मान मिलेगा two I plus ten J plus eight K. बल आघूर्ण का मात्रक होता है न्यूटन इंटू मीटर, तो यहाँ पर हम बल आघूर्ण का मात्रक भी लिख देंगे। बच्चों कोई भी न्यूमेरिकल जब सॉल्व करने को आता है तो आंसर जो भी निकले उसके बाद उस क्वांटिटी का, उस भौतिक राशि का मात्रक लिखना आवश्यक होता है, क्योंकि उसके मात्रक से ही उस भौतिक राशि की पहचान होती है। इसलिए आप हर न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के बाद लास्ट में जो आंसर आता है उसमें उसका मात्रक ज़रूर लिखें।
अब इसी में ही हम आगे विशेष स्थितियां देखते हैं। टाउ का फॉर्मूला हमने लिया था आर क्रॉस एफ, यानी टाउ बराबर आर एफ साइन फाई। तो ये जो बल आघूर्ण का मान है, यहाँ पर हम देख रहे हैं सूत्र से तीन राशियों पे निर्भर कर रहा है। सबसे पहले आर पर, एफ पर और आर और एफ के बीच के कोण पर। मान लीजिए आर बराबर जीरो है, उस कंडीशन में टाउ बराबर भी जीरो हो जाएगा। अब आर बराबर जीरो का मतलब क्या है? आर हमने क्या लिया था? घूर्णन अक्ष से बल की दूरी, यानी कि स्थिति सदिश हमने लिया था उस बिंदु का जिस बिंदु पर बल लगाया जाना है। तो यदि यही जीरो हो, यानी कि वो बिंदु जहां पर बल लग रहा है वो घूर्णन अक्ष पर ही हो, उस कंडीशन पे कोई बल आघूर्ण कार्य नहीं करेगा। मतलब घूर्णन अक्ष पे ही, मतलब जिस बिंदु पर आपको वस्तु को घुमाना है उसी बिंदु पर आप बल लगाएंगे तो वस्तु कभी भी घूर्णन गति नहीं करेगी, क्योंकि वहां टाउ का मान शून्य हो जा रहा है। अब दूसरी स्थिति देखते हैं, यदि F बराबर जीरो हो, मतलब आपने कोई बल ही नहीं लगाया, तो बल ही नहीं लगेगा तो बल आघूर्ण कहाँ से उत्पन्न होगा? इसीलिए उस कंडीशन में भी बल आघूर्ण का मान शून्य हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर टाउ बराबर आपको जीरो मिलेगा। अब नेक्स्ट इसमें जो दिख रहा था वो कोण फाई है, मतलब बल आघूर्ण का मान इस कोण फाई पर निर्भर कर रहा है। यदि ये कोण फाई जीरो डिग्री हो, अब ये कोण फाई जीरो डिग्री हो या 180 डिग्री हो, तो साइन जीरो या साइन 180 का मान जीरो होता है। उस कंडीशन में भी बल आघूर्ण का मान शून्य होगा। अब ये फाई बराबर जीरो या 180 का मतलब क्या होगा? एक्चुअली ये फाई आर और एफ के बीच में कोण था। आर मतलब जिस बिंदु पर आप बल लगा रहे हो उसका स्थिति सदिश घूर्णन अक्ष से, दूसरा एफ इनके बीच का कोण था। अब ये जीरो डिग्री है, इसका मतलब ये बल किस तरह से काम कर रहा होगा? जहां पर स्थिति सदिश है उसी से ही आगे आपने बल लगाया, चाहे इस दिशा में लगाओ चाहे इस दिशा में लगाओ, और जब इस प्रकार बल कार्य करेगा तो ये वस्तु पर घूर्णन गति उत्पन्न नहीं कर सकता। अब मान लीजिए फाई बराबर 90 डिग्री हो, यानी कि जो बल की क्रिया रेखा है और जो स्थिति सदिश है आर, घूर्णन अक्ष से दूरी, इनके बीच का कोण 90 डिग्री है। साइन 90 का मान होता है 1 और ये साइन का अधिकतम मान है, तो इस कंडीशन में बल आघूर्ण भी अधिकतम होगा और इसका मान होगा टाउ बराबर आर एफ, यानी कि इस स्थिति में बल मैक्सिमम आघूर्ण उत्पन्न कर सकता है उस अक्ष के परितः।
और यदि टाउ का मान और बढ़ाना हो, यानी कि बल आघूर्ण का मान बढ़ाना हो, तो सबसे पहले तो हमने उसको 90 डिग्री पर ले लिया, जिससे कि बल आघूर्ण अधिकतम होगा। और उसके बाद भी यदि हमको बल आघूर्ण का मान बढ़ाना हो तो हम क्या करते हैं, आर का मान बढ़ा देते हैं। एफ यदि बढ़ाएँगे तो भी बल आघूर्ण बढ़ेगा। यदि हम चाहते हैं कि हम ज्यादा बल ना लगाएँ, कम बल लगाकर भी हम ज्यादा घूर्णी गति उत्पन्न करें, उस कंडीशन में हमको आर को बढ़ाना होगा, क्योंकि इस फॉर्मूले में तीन ही राशि तो हैं जो कि टाउ को प्रभावित कर रहे हैं, एक आर, एफ और थीटा। अब थीटा तो हमने 90 ले लिया क्योंकि साइन 90 का मान मैक्सिमम होता है। हम चाहते हैं कि बल ना लगाना पड़े ज्यादा, तो फिर कौन सी क्वांटिटी बच रही है, ये आर। तो इसका मतलब आर को बढ़ाकर भी किसी वस्तु में मैक्सिमम घूर्णन उत्पन्न किया जा सकता है। तो चलो बच्चों इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। आपने विश्व शांति बौद्ध टेंपल देखा है, वहाँ पर इस प्रकार आप देखेंगे ये बड़ा बेलनाकार आकृति जो नक्काशी किया होता है उसको घुमाना होता है। अगर इस बड़े बेलनाकार आकृति को आप घुमाने की सोचें तो आप इसको घुमा भी नहीं सकेंगे अपने दोनों हाथों की सहायता से भी। लेकिन यहाँ पर आप देखते हैं कि इसको हल्के से आप टच कर रहे हैं और उसके बाद ये लगातार घूमता रहता है। तो यहाँ पर ये बड़ा सा जो बेलन है वो एक अक्ष के परितः घूम रहा है और आपने इस पर बल कैसे लगाया, स्पर्श रेखीय रूप से, यानी कि बल का इस घूर्णन अक्ष से जो दूरी है उसके साथ कोण 90 डिग्री है और ये बेलन से ये दूरी भी बहुत अधिक है, यानी कि बेलन का आकार बहुत बड़ा है या यूँ कहें कि इसकी त्रिज्या बड़ी है और इसीलिए यहाँ पर बल आघूर्ण का मान बढ़ जाता है और ये बेलनाकार आकृति आराम से हमारे एक हाथ के स्पर्श से घुमाई जा सकती है, वरना आप इतने बड़े बेलनाकार आकृति को घुमाने की कोशिश करें तो ये नहीं घूमता। और इसीलिए बच्चों जो पेचकस होता है, स्क्रू ड्राइवर, उसका हत्था भी मोटा बनाया जाता है। हम ये सारी चीज़ों को ध्यान नहीं देते, पर ये हमारे दैनिक जीवन में ही उपयोग में लाई जाती है। अब आप सोचोगे कि वो हत्था को मोटा क्यों बनाया जाता है, क्योंकि हमको उस स्क्रू ड्राइवर से स्क्रू को घुमाना होता है और जब हम घुमा रहे हैं मतलब उसमें घूर्णन गति उत्पन्न कर रहे हैं। घूर्णन गति उत्पन्न करने के लिए यानी कि मैक्सिमम बल आघूर्ण लगाने के लिए तीन चीजों की आवश्यकता होगी, या तो आर का मान अधिक हो या एफ का मान अधिक हो, या तो कोण जो हो उसकी जिया मैक्सिमम हो, यानी कि कोण तो 90 डिग्री लेना है, मतलब बल को हमको लंबवत ही लगाना है, तभी वहां पे मैक्सिमम बल आघूर्ण उत्पन्न होगा। अब बल हम ज्यादा नहीं लगाना चाहते तो आर को ही हमको मैक्सिमम करना पड़ेगा।
अब जब हम हत्था को चौड़ा करते हैं तो इस आर का मान बढ़ जाता है। बल तो हम लंबवत ही लगाते हैं, लेकिन आर के मान को बढ़ाकर हम बल आघूर्ण का मान बढ़ा सकते हैं और इसीलिए स्क्रू ड्राइवर आसानी से मोटे हत्थे वाला घुमाया जा सकता है। बच्चों, आपने गेहूँ पीसने वाली चक्की देखी है, जिसको हम लोग जत्ता कहते हैं? उस जत्ते में दो पत्थर लगे होते हैं जो एक के ऊपर एक घूमते हैं और उसी में जब हम गेहूँ डालते हैं तो गेहूँ पिसा जाता है। आपने देखा होगा कि उसको घुमाने के लिए एक लकड़ी लगी होती है। वो लकड़ी इस गोल पत्थर के किनारे में, उसके रिम में लगी होती है और उसकी सहायता से जब हम उसको पकड़ के घुमाते हैं तो वो आसानी से घूमता है। यदि आप सोचो कि वो जो लकड़ी जिसकी सहायता से घुमाया जा रहा है वो जस्ट उसके केंद्र पर ही लगा दिया जाए, मतलब उसके घूर्णन अक्ष के पास ही लगा दिया जाए, तो क्या जत्ते को घुमाना आसान होगा? जत्ते को घुमाना उस समय बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर बल आघूर्ण का मान कम हो जाएगा, क्योंकि आपने घूर्णन अक्ष से उस घुमाने वाले लकड़ी की दूरी को कम कर दी है। तो यदि हम उस लकड़ी को सबसे कॉर्नर पे, उसके छोर पर लगाएँ पत्थर के, तो उस समय आर का मान सबसे अधिक हो जाएगा और उस समय हम कम बल लगाकर भी आसानी से उस चक्की को घुमा सकते हैं। बच्चों, हैंडपंप से आपने पानी निकाला है? हैंडपंप का भी हत्ता बहुत लंबा बनाया जाता है और हम उसको कहाँ से हिलाते हैं? सबसे कॉर्नर से पकड़कर हम उस पर बल लगाते हैं। और आप देखोगे कि जहाँ उस पंप के जो हत्था है या कि वो जो पंप से निकली हुई छड़ है, वो जहाँ पर उस पंप पर जुड़ी हुई है वहीं से ही वो घूर्णी गति कर रहा है। एक्चुअली घूर्णी नहीं करता, वो आधा ही घूर्णन कर रहा है, लेकिन अगर उसको पूरा घूर्णी गति माना जाए तो उसी अक्ष के परितः ही वो गोल घूम रहा है, समझो। तो यहाँ पर वो हत्था जो है उसको हम किनारे पर पकड़ते हैं और उससे हम उसको प्रेस करते हैं। आप कभी उसको सामने में पकड़ के दबाने की कोशिश करिएगा, आपको बहुत बल लगेगा। जितने आसानी से आप किनारे में पकड़ के उसको दबा पा रहे हैं, उतने आसानी से आप यदि उसके सामने पकड़ के दबाने की कोशिश करें तो वो घूमेगा नहीं, वो दबेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर भी जब आप दूर में पकड़ते हैं तो घूर्णन अक्ष से बल की दूरी बढ़ जाती है और इसी के कारण बल आघूर्ण का मान भी बढ़ जाता है। बच्चों, आपने देखा होगा हम नट को खोलने के लिए पाने का इस्तेमाल करते हैं। नट को घुमाने से नट खुलता है, यानी कि आगे की ओर बढ़ता है या फिर वो पीछे की ओर बढ़ता है, जिस प्रकार घुमाया जा रहा है। मान लीजिए हम उसको घुमाने के लिए सिर्फ अपने हाथों का इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब हम जो बल लगाएँगे वो नट के सिर्फ रिम पर लग रहा है और उस समय केंद्र से आपके हाथ की दूरी यानी कि लगाए हुए बल की दूरी कम रहेगी। इसलिए जब हम लोग अपने हाथ से खोलने की कोशिश करते हैं तो हमको बहुत ज़्यादा बल लगाने की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि नट घूमता ही नहीं है। लेकिन जब हम पाने की सहायता से खोलते हैं तो हम जहाँ पर बल लगा रहे हैं वहाँ से घूर्णन अक्ष की दूरी बढ़ जाती है और इसलिए हम कम बल लगाकर भी उस नट को घुमा सकते हैं। बच्चों, आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े ट्रक के जब चक्के पंचर हो जाते हैं तो ट्रक ड्राइवर वो चक्के को निकालने के लिए किस प्रकार नट को खोलते हैं। मैं पहले सोचती थी कि ये क्या करते हैं इतना बड़ा रॉड लगाकर, लेकिन आप देखेंगे कि जब उस नट में एक गोल वाला पाना रहता है उसको फंसाया जाता है, अब उसको घुमाया जाता है, उस पाने का रेडियस उस नट के रेडियस के बराबर ही होगा, तो वो नट का रेडियस जितना होगा हम उतना ही आघूर्ण उत्पन्न कर सकेंगे, उसके आधार पर ही हम बल आघूर्ण उत्पन्न कर सकेंगे। लेकिन अब और रेडियस बढ़ाना हो तो क्या करते हैं, उस गोल पाने में एक छेद होता है, उस छेद में एक रॉड डाल देते हैं और रॉड के ऊपर चढ़कर ट्रक ड्राइवर उसे दबाने की कोशिश करते हैं या फिर हाथ से भी उसको आसानी से दबाकर नट को खोला जा सकता है। क्योंकि कभी ये नट बहुत जाम हो जाते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा बल की आवश्यकता होती है उसको घुमाने के लिए, तो उस कंडीशन में कभी वो रॉड के ऊपर चढ़कर भी उसको घुमाने का प्रयास करते हैं और उसकी सहायता से नट जो है वो आसानी से खुल जाता है।